अंडर 14 में नेशनल चैंपियन हुई है बिहार की टीम।
बिहार को गौरवान्वित करने वाला क्षण आया है और बिहार ने दिल्ली को हरा के फाइनल में कितने क्या कितने ज़ीरो से हराया दिल्ली को आज फाइनल में?
एक ज़ीरो से।
बिहार की टीम ने फुटबॉल में एक ज़ीरो से फाइनल में दिल्ली को हराया है। हाँ बहुत बहुत आपको बधाई है।
बहुत बहुत बधाई पूरे समस्तीपुर जिला और हाँ। पटोरी के लिए। आज एक ऐतिहासिक क्षण है कि यहाँ का बच्चा जो हसनपुर सूरत पारा का बच्चा है और वो आज के दिन में आ, उसके एकमात्र हेड के गोल से दिल्ली को हरा के आज वो बिहार को चैम्प, नेशनल चैंपियन बनाया।
हम्म। हाँ। हम्म।
यंग राइजिंग स्टार से कई वर्षों से खेल रहे हैं।
हम्म।
सीख के आज एक मतलब पटोरी की झंडा जो है वो बिहार नहीं वो आंध्र प्रदेश में जाके दिल्ली को हरा के आज बता दिया कि पटोरी में भी जान है।
हम्म।
बिहार टीम के कैप्टन आयुष कुमार जो समस्तीपुर के शाहपुर पटोरी हसनपुर सूरत तारा के रहने वाले हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
इनके पिताजी का नाम सत्येंद्र राय है माता का नाम सावित्री देवी है और दादाजी का नाम देवनारायण राय।
हम्म। हाँ। बताइए बिहार खेल के खेल के क्षेत्र में काफ़ी पीछे है। काफ़ी कम सपोर्ट मिलता है। फिर भी आप आप लोगों ने इतने मेहनत किया बच्चों के बच्चों के पीछे कि दिल्ली जैसी टीम को आज हराने में सफलता पाई है।
देखिए यहाँ के जगह में जो है ये कहा जा सकता है कि खेल का एक ब्लड में जो है जुनून है और यहाँ के बच्चे खेलते हैं और खेलने में प्रतिभा रखते हैं और वो अपने प्रतिभा के बल पर आज गए हैं।
हम्म।
हम लोग तो एक माध्यम है, हम लोग उसको बहुत चीज़ नहीं दे पाते, सिर्फ एक बॉल दे पाते हैं।
हाँ। सिर्फ़ बॉल एक दे पाते हैं और सिर्फ़ एक बॉल के कारण दिल्ली जैसी टीम को फाइनल में हरा देते हैं।
जी जी हाँ, ये तमिलनाडु, अंडमान निकोबार, त्रिपुरा, उत्तराखंड और सेमीफाइनल में असम को दो एक से हरा के
हम्म। इतने सारे राज्यों की टीमों को हरा करके आज बिहार चैंपियन बनी है।
जी आज बिहार दिल्ली जैसी टीम को हरा के एक हरा के आज जो है चैंपियन बनी है।
देश की राजधानी की टीम को हरा के।
और ये पटोरी के लिए बहुत ही ऐतिहासिक समय है। अंडर 14 में नेशनल चैंपियन हुई है बिहार की टीम। और तमिलनाडु को एक एक से हराया, बड़ी टफ मैच थी, लेकिन अंडमान निकोबार द्वीप समूह को तेरह ज़ीरो से हराया, मौका नहीं दिया, तेरह गोल दाग दिया बिहार जैसी टीम।
एक भी गोल करने का मौका नहीं दिया। और तेरह गोल गोल दाग दिए। हाँ।
तेरह गोल से मैं वहाँ जीती। फिर त्रिपुरा से ग्यारह गोल से जीती, ग्यारह ज़ीरो, एक भी गोल नहीं खाया। उसके बाद उत्तराखंड से सात एक में जीती।
वाह।
और सेमीफाइनल में असम से दो एक में जीती। कि मौका मिला है तो चक दे इंडिया, चक दे बिहार।
चक दे बिहार। मतलब कि आर्थिक मदद न होने के बावजूद जो आप लोगों की जो इच्छा शक्ति इतनी मज़बूत है कि आज बिहार की टीम फुटबॉल में दिल्ली जैसी टीम को हराने में सफल पाई सफलता पाई।
जी निश्चित तौर पर संगठन है और संगठन में कोई किसी को आर्थिक सहयोग नहीं दिया जाता, लेकिन सभी बच्चे अपने अपने और हम लोग जितना सकते हैं, कभी किसी को देखते हैं कि लाचार है ये नहीं खरीद पाएगा, वैसे लोगों को बूट दे के और फिर नर्सरी जैसे टीम को तैयार करके अभी जस्ट अमित रंजन जी 20 खिलाड़ियों को गोद लिए हैं और उनको किट पूरा दिए हैं। ऐसे कई स्तर पर जो है समय समय पर फुटबॉल देना, फुटबॉल बराबर मुहैया कराना।
ये तो ये तो आप लोग करते हैं लेकिन यहाँ के जो नेता लोग हैं स्थानीय सांसद विधायक जो होते हैं उनका कितना सहयोग मिल पाता है आप लोगों को?
नहीं, इस इस मामले में निष्क्रिय है।
निष्क्रिय है।
जी।
सिर्फ़ चुनाव के वक्त कहते हैं कि ग्राउंड बनवा देंगे और किस आ, सभी को ये चीज़ कर देंगे वो कर देंगे।
आ, इस मामले में तो हम यही कहेंगे कि जुमलाएँ बहुत देते हैं, बस बोलते हैं कि ये वोट दिलवाइए, ये करेंगे, लेकिन जो भी लोग आज तक हुए हैं नेता, चाहे एमएलए हो या एमपी हो, आ, हमको ये मतलब नहीं है कि वो किस दल से है, क्या है, नहीं है, लेकिन आज तक कोई भी सरकारी पैसे का उपयोग क्लब के द्वारा नहीं किया गया है।
निजी सहयोग के बल पे बिहार की टीम को चैंपियन बनवा देते हैं। हाँ?
बच्चे गए बिहार के टीम में सेलेक्ट हुए और उसका सिलेक्शन जो है 9 सितंबर को हुआ और 10 को आता है कि भैया हमको कैप्टन बना दिया गया, तो उस समय एक गर्व हुआ, हम क्या वो नेतृत्व करने का मौका मिला है तो आओ अच्छा खेल के आओ और पूरी टीम को संगठित कर अच्छा खेल के आओ। तो उसमें एक अलग सी प्रतिभा थी जुनून।
आपके क्लब से कितने बच्चे इस बार बिहार के लिए खेल रहे थे?
इस बार तो ये बस यही है कैप्टन, कैप्टन
एक और वो भी कैप्टन वो भी कैप्टन थे। बिहार की टीम ने फुटबॉल में दिल्ली दिल्ली को हरा के फाइनल में एक ज़ीरो से और विजेता बनी है।
जी। एक जीरो से दिल्ली जैसे अच्छी टीम को हरा के, और उसमें भी इस बात का गर्व है कि हमारा बच्चा जो आयुष हानी नाम से फेमस है और कैप्टन बन के दिल्ली जैसे टीम को अपने हेड से गोल करके बिहार को चैंपियन बना के आज टीम को जिताया है बिहार को, इसके लिए उसको भी बहुत बहुत बधाई।
हाँ।
और उसका आने का इंतज़ार भी हम लोग कर रहे हैं।
हाँ जो स्टेट दिल्ली को हरा के फाइनल जीती।
और ये तो ये तो पटोरी फुटबॉल जगत के लिए ये एक ये चीज़
नेशनल गर्व की बात है।
पटोरी जो है पूरे बिहार के लिए।
इतिहास में दर्ज होगा, बिल्कुल ये इतिहास में दर्ज होगा कि पटोरी यंग राइजिंग स्टार के क्लब के इतने कम उम्र के खिलाड़ी जो यहाँ के मिट्टी में पले बढ़े शुरू से लेकर के और पूरे भारत में वो अपना झंडा लड़ाए हैं और इसमें पटोरी का जो खिलाड़ी है उसका अहम योगदान है।
कैप्टन है।
अरे कैप्टन, हाँ कैप्टन है और खिलाड़ी गोल भी मारा है, कैप्टन के साथ साथ गोल मार के और बिहार का नाम वहाँ एकदम बिल्कुल मजबूती से रखा है।
बोलिए।
बहुत ही खुशी की बात है। एक बार आयुष के लिए, आने के लिए ए पे ए पे ए पे ए पे।
तो देख सकते हैं कि ये खुशी जो है बिहार टीम football football में दिल्ली जैसी टीम को फाइनल में हरा के विजेता बनी।